दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं staircase wiring, जिसको हम जीने की वायरिंग भी बोलते हैं। तो इस वायरिंग का क्या कारण है जिसके लिए हम इसको जीने में यूज़ करते हैं? तो देखिए, जैसे आप छत पर जाते हैं तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, पहला जो स्विच है उससे इसको ON करेंगे। ये स्विच है, एक छत पर रहेगा, एक आपका नीचे रहेगा। तो पहले जब आप छत पर जाएंगे तो यहाँ से पहले इसे ON कर लेंगे और जब छत पर पहुँच जाएंगे तो वहाँ से आप इसको OFF कर देंगे दूसरे स्विच से। और फिर जब आप वहाँ से आएंगे तो इस स्विच से ON कर लेंगे और नीचे वाला जो स्विच है उससे OFF कर देंगे। इससे क्या होगा कि जितने टाइम तक भी आप फ्लोर पर रहेंगे तो आपका जो बल्ब है वो जलता नहीं रहेगा, आपका OFF हो जाएगा। और जब आप वहाँ से नीचे आएंगे तो आप उसको वहीं से ON कर लेंगे और नीचे आके OFF कर सकते हैं। और ये वायरिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट है, अगर कोई भी trade test में आप जाते हैं तो उसमें भी ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछ लिया जाता है। तो सबसे पहले आपको इसका सर्किट डायग्राम आना चाहिए। तो सर्किट डायग्राम अगर आपको आ जाएगा तो आप आसानी से इसके कनेक्शन को कर सकते हैं। तो देखिए, यहाँ पर हमें दो टू वे स्विच की ज़रूरत पड़ती है। टू वे स्विच होता है जिसमें तीन पॉइंट होते हैं कनेक्शन के लिए, जिसमें तीन पॉइंट होते हैं उसको टू वे स्विच बोला जाता है। तो इसमें हमारे तीन तीन पॉइंट हैं कनेक्शन के लिए। तो हमने दो टू वे स्विच लिए हैं। और आपको क्या करना है, जो टू वे स्विच के जो ऊपर और नीचे वाले दोनों पॉइंट हैं, ठीक है, उनको जो दोनों स्विच हैं उनके आमने सामने आपको इस प्रकार से शॉर्ट कर देना है। अलग अलग वायर से आपको कुछ भी नहीं देना है, यहाँ से अलग अलग वायर से आपको शॉर्ट कर देना है दोनों स्विच को इस प्रकार से। जो ऊपर वाला पॉइंट है उसको अलग वायर से और नीचे वाला पॉइंट है उसको अलग वायर से। और इसके बाद आपके दो पॉइंट बचेंगे ये, तो एक में आपको फेस देना होगा और दूसरे में आपको आउटपुट में मिल जाएगा, इसका जो एक आउटपुट मिलेगा उसको आपको लैम्प से कनेक्ट कर देना है। और उसके बाद आपका जो न्यूट्रल आएगा, मेन न्यूट्रल, उसको जो लैंप है उसके एक टर्मिनल पर वो कनेक्ट हो जाएगा, क्योंकि लैंप को चलाने के लिए हमें न्यूट्रल फेस की सप्लाई की ज़रूरत होती है, तो आपको वहाँ से डायरेक्ट न्यूट्रल देना होगा। तो देखिए, यहाँ पर हमने टू वे स्विच ले लिए हैं। अब हम इसके कनेक्शन को करेंगे। तो सबसे पहले हमें क्या करना है, इनको दोनों वायर की सहायता से जो ऊपर वाला पॉइंट है या नीचे वाला पॉइंट है, इनको आपस में शॉर्ट कर लेना है आमने सामने, क्योंकि ये जो वायरिंग है इसमें skill test या trade test जो भी कंपनी लेती है उसमें हंड्रेड परसेंट इस क्वेश्चन को पूछा ही जाता है, तो आपको इसके कनेक्शन आना चाहिए। तो देखिए, इस प्रकार से आपको ऊपर वाला पॉइंट को शॉर्ट कर लेना है, सामने सामने करना है आपको, और नीचे वाले पॉइंट को भी शॉर्ट कर लेना है। आप क्रॉस में भी कर सकते हैं, लेकिन ये ही सबसे अच्छा माना जाता है बी I S mark के द्वारा, ठीक है। तो आपको यहाँ पर दोनों शॉर्ट हो गए। उसके बाद आपको क्या करना है, एक पॉइंट से आउटपुट निकालनी है, चाहे आप इस स्विच से निकाल सकते हैं, चाहे आप इस स्विच से निकाल सकते हैं। जो उसका बीच वाला पॉइंट है, कॉमन टर्मिनल है, उससे आपको सप्लाई निकाल के जो लैंप है आपकी उसमें देना है। तो हम इस स्विच को ले लेते हैं और इस स्विच से हम जो फेस वायर है उसको निकाल देंगे लैंप के लिए।
अब आपको क्या करना है, एक न्यूट्रल सप्लाई लानी है लाइन से और उसको डायरेक्ट कनेक्ट कर देनी है होल्डर से, जो भी आपकी लैंप है उससे कनेक्ट कर देना है। जो हमारा जो न्यूट्रल वायर है वो डायरेक्ट लाइन से आएगा, या आप कहीं से भी जहाँ पर भी न्यूट्रल है आप वहाँ से दे सकते हैं इसको, ठीक है। तो इसके बाद यहाँ पर आपको जो एक स्विच बचा हुआ है, इसका एक टर्मिनल बचा हुआ है, कॉमन टर्मिनल बीच वाला, उसमें आपको एक वायर और कनेक्ट करना है जिसको आपको लाइन से कनेक्ट करना होगा, फिर सप्लाई देनी होगी। तो देखिए इस प्रकार से हमने कनेक्शन को कर लिया है। आप उसमें हमने पहले दोनों ऊपर वाले शॉर्ट करके रखे हैं और एक कॉमन पॉइंट से फेज सप्लाई दे दी है होल्डर को, और होल्डर का जो दूसरा पॉइंट है उसको न्यूट्रल से कनेक्ट कर दिया है, और जो दूसरा स्विच था उसका कॉमन पर एक हमने वायर कनेक्ट किया, उसको हमें फेस देना है। तो ये हमारी सप्लाई है और इसको हमने सॉकेट में लगा लिया है न्यूट्रल फेस की सप्लाई में। और इसके बाद अब हम इसमें लैंप को लगाएंगे। तो ये हमारा बल्ब है, इसको हमने लगा लिया है और आप इसको अब ON OFF करेंगे, ठीक है। तो जैसे आप ON OFF करेंगे तो यहाँ से जैसे आपने एक जगह से स्टार्ट करोगे, ये है जैसे आप फ्लोर पर जा रहे हैं यहाँ से, तो आप इसको ON कर लेंगे यहाँ से, ठीक है। इसको प्रेस करेंगे तो आपका जो लैंप है वो ON हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से ON हुआ। फिर जब आप फ्लोर पर पहुँच जाएंगे, छत पर पहुँच जाएंगे, उसके बाद आप यहाँ से जो स्विच है इससे इसको OFF कर सकते हैं। आपको नी ये बल्ब है वो जलता नहीं रहेगा रेगुलरली, आप ऊपर पहुंच के इसको OFF कर सकते हैं। और फिर जितने टाइम भी आप ऊपर रहते हैं और जब वहाँ से आते हैं तो इसी स्विच से आप ON भी कर सकते हैं, और नीचे वाले जब आप आ जाते हैं तो नीचे वाले स्विच से इसको OFF भी कर सकते हैं।